नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। मैं रंजीत पांडे आप सभी के लिए 100 करंट अफेयर्स के एमसीक्यू क्वेश्चन सिलेक्टेड इस वीडियो में लेकर आया हूं। दोस्तों, करंट अफेयर्स का जो टॉपिक होता है हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। लास्ट छः महीने के 100 करंट अफेयर्स आपके लिए इस वीडियो में मिलेंगे। वीडियो पूरा देखिए, आपका करंट अफेयर्स तैयार हो जाएगा। अगर तैयार है तो रिवीजन हो जाएगा और हो सकता है आपके लिए नए क्वेश्चंस भी वीडियो में मिले। तो वीडियो पूरा देखिए, 100% इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, जिससे डेली के अपडेटेड वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज हम आपके लिए 100 साइंस के क्वेश्चंस, 100 करंट अफेयर्स के और तीसरा वीडियो होगा 200 क्वेश्चन का, जिसमें करंट अफेयर्स और साइंस के मिक्स क्वेश्चंस होंगे। तो ये तीनों वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और लाइक तो करिएगा ही, हमें आपकी तरफ से मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने, हाल ही में किस राज्य सरकार ने आपदा प्रबंधन नीति जारी की है? तो तमिलनाडु राज्य सरकार ने आपदा प्रबंधन नीति जारी की है। हाल ही में किस देश ने country reports on human right practice launch की है? तो अमेरिका देश ने country reports on human right practice launch की है। किसने कश्मीर में एलओसी के पास मां शारदा मंदिर का उद्घाटन किया है? तो अमित शाह जी ने कश्मीर में एलओसी के पास में मां शारदा मंदिर का उद्घाटन किया है। भारत में कौन मोटो जीपी का प्रसारण करेगा? तो वाईकॉम 18 भारत में मोटो जीपी का प्रसारण करेगा। किसने राष्ट्रीय फसल बीमा पोर्टल पर डिजी क्लेम नामक एक नया मंच पेश किया है? तो राष्ट्रीय फसल बीमा पोर्टल पर डिजी क्लेम नामक एक नया मंच नरेंद्र सिंह तोमर ने पेश किया है। खबरों में रहा सिनियाह द्वीप किस देश में स्थित है? तो खबरों में रहा सिनियाह द्वीप यूएई देश में स्थित है। किस राज्य सरकार द्वारा गंध मर्दन हिल रेंज को बायोडायवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया दिया गया है? तो गंध मर्दन हिल रेंज को बायोडायवर्सिटी हेरिटेज साइट ओडिशा राज्य सरकार द्वारा घोषित किया गया है। आरबीआई ने करूर वैश्य बैंक पर कितने लाख का जुर्माना लगाया है? तो आरबीआई के नियमों का पालन ना करने के लिए करूर वैश्य बैंक पर आरबीआई ने 30 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। सोलर डायनामिक्स ऑब्जर्वेटरी ने सूर्य पर कोरोनल होल की खोज की है, तो यह किसने की है? तो नासा ने, नासा के सोलर डायनामिक्स ऑब्जर्वेटरी ने सूर्य पर कोरोनल होल की खोज की है। किसने स्टॉप टीबी पार्टनरशिप की 36वीं बोर्ड मीटिंग की अध्यक्षता की है? तो डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने स्टॉप टीबी पार्टनरशिप की 36वीं बोर्ड मीटिंग की अध्यक्षता की है। हाल ही में एनआईयूए ने कहां पहले अर्बन क्लाइमेट फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया है? तो एनआईयूए ने अर्बन क्लाइमेट फिल्म फेस्टिवल का आयोजन नई दिल्ली में किया है। किस देश ने एनएचपीसी लिमिटेड को सेती नदी जल विद्युत परियोजना का अध्ययन करने की अनुमति दे दी है? तो सेती जल विद्युत परियोजना का अध्ययन करने की अनुमति एनपी एनएचपीसी ने नेपाल को दी है। नेपाल देश ने एनएचपीसी को दी है।
हाल ही में किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक वॉर एंड वुमन का विमोचन किया गया? तो डॉक्टर एस ए हसन के द्वारा लिखी गई पुस्तक का, जिसका नाम है वॉर एंड वुमन, इसका विमोचन किया गया। हाल ही में एनजीटी ने रामसर स्थलों की सुरक्षा में विफल रहने पर किस राज्य पर 10 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो केरल राज्य पर रामसर स्थलों की सुरक्षा में विफल रहने के कारण 10 करोड़ का जुर्माना लगाया है। किसे A H F athlete ambassador के रूप में नियुक्त किया है? तो सलीमा टेटे जी को A H F athlete ambassador के रूप में नियुक्त किया गया है। हाल ही में एशियाई हॉकी महासंघ ने किस देश के हॉकी महासंघ को बेस्ट ऑर्गेनाइजर अवार्ड से सम्मानित किया है? तो भारत के महासंघ, हॉकी महासंघ को एशियाई हॉकी महासंघ ने बेस्ट ऑर्गेनाइजर अवार्ड से सम्मानित किया है। हाल ही में एबल पुरस्कार किसे दिया गया? तो लुइस कैफरेली को एबेल पुरस्कार दिया गया। एबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है कमेंट करके बताइए, मैंने लाइव क्लास में आपके लिए पढ़ाया है ये। हाल ही में तंथे पेरियार वन्यजीव अभयारण्य को किस राज्य का अठारहवां वन्यजीव अभयारण्य घोषित किया गया है? तो तंथे पेरियार वन्यजीव अभयारण्य को अठारहवां वन्यजीव अभयारण्य तमिलनाडु का घोषित किया गया है। कौन सा देश ब्रिक्स की न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया सदस्य बना है? तो ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया सदस्य मिस्र देश बना है। हाल ही में किस कंपनी के सह संस्थापक गॉर्डन मूर का निधन हो गया? तो गॉर्डन मूर इंटेल कंपनी के सह संस्थापक थे। किस देश ने पानी के भीतर परमाणु सक्षम हमला करने वाले ड्रोन का सफल परीक्षण किया है? तो पानी के भीतर परमाणु सक्षम हमला करने वाले ड्रोन का सफल परीक्षण उत्तर कोरिया ने किया है। हाल ही में किसने बेंगलुरु में 13.7 kilometre white field K R Pura metro line का उद्घाटन किया है? तो 13.7 kilometre white field K R Pura metro line का उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी ने किया है। उत्तराखंड सरकार किस शहर में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी स्थापित करने जा रही है? तो उत्तराखंड राज्य सरकार हल्द्वानी शहर में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी स्थापित करने जा रही है। हाल ही में किस देश के विश्व कप विजेता फुटबॉलर मेसुत ओजिल ने संन्यास की घोषणा की है? तो विश्व कप विजेता फुटबॉलर मेसुत ओजिल ने जर्मनी के हैं जिन्होंने संन्यास की घोषणा की है। किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना शुरू की है? तो छत्तीसगढ़ राज्य सरकार के मुख्यमंत्री ने वृक्ष संपदा योजना शुरू की है। हाल ही में अभय छजलानी जी का निधन हुआ है, तो अभय छजलानी जी कौन है? तो ये प्रसिद्ध पत्रकार हैं। यूके और किस देश ने सार्वजनिक कर्मचारियों के काम पे फोन से टिकटॉक ऐप पर प्रतिबंध लगाया है? तो यूके और फ्रांस देश ने सार्वजनिक कर्मचारियों के काम के फोन से टिकटॉक पर प्रतिबंध लगाया है। अजन्मे बच्चे का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? तो अजन्मे बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 25 मार्च को मनाया गया। हाल ही में आई डीजीसीए की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे ज़्यादा महिला पायलट किस देश में है? तो डीजीसीए की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे ज़्यादा महिला पायलट भारत देश में है।
किसे असम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर तपन सैकिया को असम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया। हाल ही की आई रिपोर्ट यूनेस्को की, उसके अनुसार दुनिया की कितनी प्रतिशत आबादी के पास सुरक्षित पेयजल नहीं है? तो 26 प्रतिशत आबादी के पास यूनेस्को के अनुसार सुरक्षित पेयजल नहीं है। किसने a matter of the heart education in India नामक पुस्तक लिखी है? तो a matter of the heart education in India नामक पुस्तक अनुराग बेहर जी ने लिखी है। हाल ही में राज्य सरकार ने विधानसभा, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने विधानसभा ने ऑनलाइन जुए के खिलाफ विधेयक को फिर से अपनाया है? तो तमिलनाडु राज्य की विधानसभा ने ऑनलाइन जुए के खिलाफ विधेयक को फिर से अपनाया है। भारत और किस देश ने अरब सागर में संयुक्त अभ्यास कोंकण आयोजित किया है? तो भारत और यूके देश ने अरब सागर में संयुक्त अभ्यास कोंकण आयोजित किया है। इंडिया कास्ट ने किसे चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया है? तो इंडिया कास्ट ने पीयूष गोयल को चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया है। संयुक्त राष्ट्र 2023 जल सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ हुआ? तो न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र 2023 जल सम्मेलन का उद्घाटन हुआ। किसने digital platform Sagar Manthan launch किया है? तो सर्बानंद सोनोवाल जी ने digital platform Sagar Manthan launch किया है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा वन वर्ल्ड टीवी समिट को संबोधित किया? तो वन वर्ल्ड टीवी समिट को संबोधित मोदी जी ने वाराणसी में किया। G twenty sustainable working group की बैठक कहां पर आयोजित की गई? तो G twenty sustainable working group की बैठक उदयपुर में आयोजित की गई। किस राज्य सरकार ने पेयजल स्वच्छता में सुधार के लिए फ्रांसीसी एजेंसी के साथ में मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर हस्ताक्षर किए हैं? तो पेयजल स्वच्छता में सुधार के लिए फ्रांसीसी एजेंसी के साथ में हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार ने हस्ताक्षर किए हैं। प्रदीप सरकार का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो प्रदीप सरकार एक प्रसिद्ध निर्देशक थे। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य युवा नीति और युवा पोर्टल का अनावरण किया है? तो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने राज्य युवा नीति और युवा पोर्टल का अनावरण किया है। विश्व क्षय रोग दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस मनाते हैं। गृह मंत्री अमित शाह ने कहा मादक पदार्थ तस्करी पर क्षेत्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता की है? तो बेंगलुरु में गृह मंत्री अमित शाह जी ने मादक पदार्थ तस्करी पर क्षेत्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता की है। किसने cricket fantasy sports app cricket pay launch किया है? तो अश्नीर ग्रोवर ने cricket fantasy sports app cricket pay launch किया है। हाल ही में घोड़ों का त्यौहार घोड़ा जात्रा कहां पर मनाया गया? तो घोड़ों का त्यौहार घोड़े जात्रा नेपाल में मनाया गया। हाल ही में सरकार ने कहा स्टैच्यू ऑफ नॉलेज की स्थापना को मंजूरी दी है? तो लातूर में स्टैच्यू ऑफ नॉलेज की स्थापना को मंजूरी दी है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मिशन लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट शुरू किया है? तो mission lifestyle for environment Assam राज्य के मुख्यमंत्री ने शुरू किया है। हाल ही की जारी लिस्ट में सर्वसम्मति से स्वनिर्मित अरबपतियों में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो हाल ही में जारी लिस्ट में स्वनिर्मित अरबपतियों में चीन देश शीर्ष पर रहा है। हाल ही में किसे केरल के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया? तो एम टी वासुदेवन नायर को केरल के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया।
एलिवेट एक्सपो का 26वां संस्करण कहाँ पर आयोजित हुआ? तो एलिवेट एक्सपो का 26वां संस्करण दुबई में आयोजित किया गया। किसने call before you dig application launch की है? तो नरेंद्र मोदी जी ने call before you dig application launch की है। आरबीआई का डाटा सेंटर और साइबर सुरक्षा प्रशिक्षण संस्थान स्थापित कहाँ पर किया जाएगा? तो आरबीआई का डाटा सेंटर और साइबर सुरक्षा प्रशिक्षण संस्थान भुवनेश्वर में स्थापित होगा। प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा ITU area office and innovation centre का उद्घाटन किया है? तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने ITU area office and innovation centre New Delhi में उद्घाटन किया है। G twenty research and innovation initiative gathering का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो G twenty research and innovation initiative gathering का आयोजन असम में हुआ। हाल ही में किसने नई दिल्ली में वैदिक विरासत पोर्टल लॉन्च किया है या उद्घाटन किया है? तो वैदिक विरासत पोर्टल का उद्घाटन अमित शाह ने दिल्ली में किया है। सरबजोत सिंह ने आईएसएसएफ विश्व कप में पुरुषों की 100 मीटर पिस्टल स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो सरबजोत सिंह ने आईएसएसएफ विश्व कप में पुरुषों की 10 मीटर में, माफ करिएगा, 10 मीटर पिस्टल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। हाल ही में विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया गया? तो 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया गया। किस देश ने 30 वर्षों में पहली बार पोलियो के मामले दर्ज किए हैं? तो बुरुंडी देश में 30 वर्षों में पहली बार पोलियो के मामले दर्ज हुए हैं। हाल ही में क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी में भारत का कौन सा कॉलेज शीर्ष पर रहा? तो IIT Bombay engineering and technology में भारत का ये आईआईटी है जो Bombay IIT Bombay QS world university ranking में शीर्ष पर रहा। हाल ही में आईएमएफ ने किस देश के लिए तीन अरब डॉलर के राहत पैकेज की मंजूरी दी है? तो श्रीलंका देश के लिए आईएमएफ ने तीन अरब डॉलर के राहत पैकेज को मंजूरी दी है। भारत और अफ्रीका के बीच नौ दिवसीय सैन्य अभ्यास कहाँ शुरू हुआ? तो भारत और अफ्रीका के बीच में पुणे में नौ दिवसीय सैन्य अभ्यास शुरू हुआ। स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पारित करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? तो राजस्थान स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पारित करने वाला पहला राज्य बन गया है। एम बॉम्पे किस देश की फुटबॉल टीम के कोच बने हैं? तो हाल ही में एम बॉम्पे फ्रांस की फुटबॉल टीम के कोच बने हैं। स्टारबक्स ने सीईओ के रूप में, नए सीईओ के रूप में किसे पदभार दिया है? तो स्टारबक्स ने लक्ष्मण नरसिम्हन टी को अपने नए सीईओ के रूप में चुना है। हाल ही में किस देश की संसद चुनाव से पहले भंग कर दी गई? तो थाईलैंड देश की संसद चुनाव से पहले भंग कर दी गई। कहाँ पर एशिया के सबसे बड़े four metre liquid mirror telescope का उद्घाटन किया गया? तो उत्तराखंड में four metre liquid mirror telescope का उद्घाटन किया गया। भारत जॉर्डन दूरी परामर्शदात्री बैठक कहाँ पर आयोजित हुई? तो नई दिल्ली में भारत जॉर्डन दूरी दूसरी भारत जॉर्डन दूसरी परामर्शदात्री बैठक आयोजित हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल के नाम पर स्टेडियम का नाम रखा गया है? तो रायबरेली में हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल के नाम पर स्टेडियम का नाम रखा गया है। 22 मार्च को किस राज्य की स्थापना दिवस मनाया गया? तो बिहार राज्य का स्थापना दिवस 22 मार्च को मनाया गया। इन्वेस्ट इंडिया के एमडी और सीईओ का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया? तो मनमीत के नंदा को एमडी और सीईओ का अतिरिक्त प्रभार दिया गया इन्वेस्ट इंडिया के। हाल ही में अर्णब बनर्जी को किस टायर कंपनी का सीईओ नामित किया गया? तो सीएट कंपनी के टायर, सीएट कंपनी टायर जो बनाती है उसके अर्णब बनर्जी जो हैं सीईओ नामित हुए हैं। विश्व जल दिवस कब मनाया गया? तो 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया गया। हाल ही में किस देश के क्रिकेटर आसिफ शेख ने 2022 Christopher Martin Jenkins spirit of cricket award जीता है? तो 2022 Christopher Martin Jenkins spirit of cricket award Nepal के हैं, जिन्होंने आसिफ शेख ने ये जीता है। हाल ही में साल के 2022 के भारत के सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी कौन बने हैं? तो रणवीर सिंह 2022 में भारत के सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी बने हैं। किस राज्य के कड़प्पा जिले में तेरहवीं शताब्दी के मंदिरों की खोज हुई है? तो आंध्र प्रदेश के कड़प्पा जिले में तेरहवीं शताब्दी के मंदिरों की खोज हुई है। हाल ही की आई रिपोर्ट के अनुसार फरवरी माह में बेरोजगारी दर बढ़कर कितनी हो गई? तो सात दशमलव चार पाँच प्रतिशत फरवरी माह में बेरोजगारी दर बढ़कर हो गई है। हाल ही में संन्यास के 10 साल बाद वानखेड़े में किस खिलाड़ी का आदमकद प्रतिमा लगाने की घोषणा हुई है? तो सचिन तेंदुलकर की 10 साल बाद वानखेड़े स्टेडियम में आदमकद प्रतिमा लगाने की घोषणा की गई है। ए एम अहमदी, जिनका हाल ही में निधन हुआ है, वे कौन थे? तो ए एम अहमदनी ये प्रसिद्ध न्यायाधीश थे। हाल ही में किस राज्य के 1300 साल पुराने बौद्ध स्तूप मिले हैं? तो 1300 साल पुराने बौद्ध स्तूप उड़ीसा राज्य में मिले हैं। आईआरसीटीसी और किस बैंक ने भारत का सबसे पुरस्कृत सह ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? तो आईआरटी, आईआरसीटीसी और एचडीएफसी बैंक ने मिलकर सबसे ज़्यादा पुरस्कृत सह ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है। हेकानी जखालू ने किस राज्य में पहली महिला विधायक बनकर इतिहास रचा है? तो नागालैंड में हेकानी जखालू ने पहली महिला विधायक बनकर इतिहास रचा है। किस राज्य में एडेनोवायरस नामक एक नए वायरस को खोजा गया है? तो एडेनोवायरस नामक एक नया वायरस पश्चिम बंगाल में खोजा गया है। विश्व मोटापा दिवस कब मनाया जाता है? तो 4 मार्च को विश्व मोटापा दिवस मनाते हैं। हाल ही में एमओटी ने कहा सस्टेनेबल टूरिस्ट डेस्टिनेशन के विकास पर तीसरी क्षेत्रीय कार्यशाला आयोजित की है? तो एमओटी ने सस्टेनेबल टूरिस्ट डेस्टिनेशन के विकास पर तीसरी क्षेत्रीय कार्यशाला जो है हैदराबाद में आयोजित की है। किस राज्य के से जैस्विन एल्ड्रिन ने एएफआई राष्ट्रीय कूद प्रतियोगिता में राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ा है? तो जैस्विन एल्ड्रिन ने तमिलनाडु के हैं, इन्होंने राष्ट्रीय कूद प्रतियोगिता में कूदने के राष्ट्रीय कूद प्रतियोगिता में राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ा है। परमाणु खनिज अन्वेषण और अनुसंधान निदेशालय ने किस राज्य में लिथियम के भंडार की खोज की है? तो परमाणु खनिज अन्वेषण और अनुसंधान निदेशालय ने मध्य प्रदेश में लिथियम के भंडार की खोज की है।
हाल ही में किसने नई दिल्ली में कैच द रेन 2023 कैंपेन लॉन्च किया है? तो द्रौपदी मुर्मू जी ने कैच द रेन 2023 कैंपेन नई दिल्ली में लॉन्च किया है। दक्षिण कोरिया और कौन से देश ने फ्रीडम शील्ड और वारियर शील्ड संयुक्त अभ्यास आयोजित किए हैं? तो दक्षिण कोरिया और अमेरिका ने फ्रीडम शील्ड और वारियर शील्ड संयुक्त अभ्यास आयोजित किए हैं। हाल ही में पहली बार महिला प्रीमियर लीग कहाँ पर शुरू हुई है? तो नई मुंबई में पहली बार महिला प्रीमियर लीग शुरू हुई है। किस राज्य ने फरवरी 2023 में जीएसटी संग्रह में 40 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की है? तो उड़ीसा राज्य सरकार ने जीएसटी संग्रह में फरवरी 2023 में 40 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की है। भारत और किस देश ने योग्यता की पारस्परिक मान्यता के लिए एक रूपरेखा तंत्र पर हस्ताक्षर किए हैं? तो भारत और ऑस्ट्रेलिया ने योग्यता की पारस्परिक मान्यता के लिए एक रूपरेखा तंत्र पर हस्ताक्षर किए हैं। हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला बांस बैरियर लगाया है? तो भारत ने दुनिया का पहला बांस बैरियर लगाया है। किस देश ने 2022 नोबेल शांति पुरस्कार विजेता एलेस बालियात्स्की को 10 साल की सजा सुनाई है? तो बेलारूस देश में 2022 नोबेल शांति पुरस्कार विजेता एलेस बालियात्स्की को 10 साल की सजा सुनाई गई है। हाल ही में आईफोन बनाने वाली कंपनी फॉक्सकॉन ने किस राज्य में एक अरब डॉलर का निवेश करने को कहा है? तो कर्नाटक राज्य में फॉक्सकॉन कंपनी ने, जो कि आईफोन बनाती है, एक अरब डॉलर का निवेश करने की बात कही है। आरबीआई ने किस पेमेंट ऐप पर तीन दशमलव शून्य छः करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो अमेजोन पे पर आरबीआई ने तीन दशमलव शून्य छः करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है नियमों को पालित न करने के कारण। अमेरिका ने किस देश पर तेल और पेट्रोकेमिकल से संबंधित नए प्रतिबंध लगाए हैं? तो ईरान पर अमेरिका ने तेल और पेट्रोकेमिकल से संबंधित नए प्रतिबंध लगाए हैं। टाटा स्टील माइनिंग ने स्वच्छ ईंधन प्राप्त करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो गेल के साथ में टाटा स्टील माइनिंग ने स्वच्छ ईंधन प्राप्त करने के लिए समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं। हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया गया? तो 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया गया। हाल ही में केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा युवा उत्सव की शुरुआत की है? तो केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने आईआईटी रोपड़ में युवा उत्सव की शुरुआत की है। तो दोस्तों ये थे हंड्रेड क्वेश्चन। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो आपके लिए 300 क्वेश्चन, 200 क्वेश्चन और 100 क्वेश्चन का मिलेगा। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें और नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लें। लाइक करना ना भूलिएगा और अपने ग्रुप्स में शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।